चलिए, पॉलिनेशन का मीनिंग क्या है? Transfer of pollen grains to stigma of a pistil is called pollination. ठीक है, अगर मैं इसको डायग्राम बना के बात करूँ तो मैं ये कह सकती हूँ, मान लो ये फ्लावर है, ये इसका फीमेल स्ट्रक्चर है, पिस्टल है। ठीक है, पिस्टल के अंदर यहाँ पे ओव्यूल है और ओव्यूल के अंदर आपका एग है। ठीक है, जो फीमेल गैमीट है वो है। अब इसको फर्टिलाइज करने मेल गैमीट्स आएँगे। मेल गैमीट्स किसमें बंद होके आएँगे? पोलन ग्रेन में बंद होके आएँगे। तो भैया पिस्टल के स्टिग्मा पे, ये टॉप वाला पार्ट स्टिग्मा है, पिस्टल के स्टिग्मा पे पोलन ग्रेन का आना और डिपॉजिट हो जाना पॉलिनेशन कहलाता है। पिस्टल के स्टिग्मा पे पोलन ग्रेन का आना और डिपॉजिट हो जाना पॉलिनेशन कहलाता है। ठीक है, पॉलिनेशन आगे फर्दर इवेंट्स की गारंटी बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि मान लो पोलन ग्रेन किसी और स्पीशीज का है तो ये पोलन जो है यहाँ पे जर्मिनेट नहीं हो पाएगा, अपनी पोलन ट्यूब नहीं बना पाएगा। कैसे? ये पिस्टल और पोलन ना आपस में कुछ केमिकल्स रिलीज करते हैं, तो पिस्टल पहचान जाती है, रिकॉग्नाइज कर जाती है कि ये पोलन मेरे मतलब का नहीं है, ये मेरी स्पीशीज का नहीं है, तो ये इस पोलन को पोलन ट्यूब नहीं बनाने देती। ठीक है, अगर एक ही स्पीशीज का पोलन ग्रेन है वही जर्मिनेट होगा, वही पोलन ट्यूब बनाएगा। ठीक है, so pollination does not guarantee germination of pollen grain. Pollination किसी भी चीज की गारंटी नहीं है। पॉलिनेशन का सिंपल सा मीनिंग ये है, transfer of a pollen grain to stigma of the pistil. सिर्फ इतनी सी डेफिनेशन है, उसके आगे फर्दर इवेंट्स होते हैं या नहीं होते इस बात पर डिपेंड कर रहा है कि पोलन जो है वो कंपैटिबल है कि नहीं है। नाउ अब ये पोलन का सोर्स क्या है? Based upon the source pollination तीन प्रकार की हो सकती है। काइंड्स ऑफ पॉलिनेशन एनसीईआरटी कहती है based upon the source of pollen grain, based on source of pollen grain. Pollen grain कहां से आया है इस सोर्स पे डिपेंड करता है कि पॉलिनेशन तीन प्रकार की हो सकती है। पहला ऑटोगमी, दूसरा गीटोनोगेमी और तीसरा जेनोगेमी। ऑटोगेमी का मतलब यह है कि भैया एक ही फ्लावर में, एक बाइसेक्सुअल फ्लावर है ये, जिसमें फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट भी है और जिसमें मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट भी है। ये मैं एंथर बना रही हूँ यहाँ पे, ठीक है। ऑटोगेमी का मतलब ये है कि भैया पोलन यहाँ से आया, एक ही फूल के स्टेमन ने पोलन रिलीज किया और उसी फूल के पिस्टल पे डिपॉजिट हो गया, उसी फूल के पिस्टल के स्टिग्मा पे डिपॉजिट हो गया। ये ऑटोगमी है। ऑटो मीन्स स्वयं, खुद से, स्वयं। क्या मैंने ये स्पेलिंग सही लिखी है? स्वयं ऐसे लिखते हैं ना, कुछ ऐसे मात्रा, स्वयं ऐसे लिखते हैं कि म लगाते हैं, स्वयं ऐसे लिख लूं, स्वयं। हिंदी लिखे इतना इतना टाइम हो जाता है, वैसे गलत बात है, हमारी मातृभाषा है। स्वयं, खुद से, जब खुद के ही एक ही फ्लावर के अंदर with in the same flower अगर पॉलिनेशन हो जाए तो उसको ऑटोगमी कहते हैं। इसे सेल्फ पॉलिनेशन भी कहते हैं, सेल्फ पॉलिनेशन भी कहते हैं। क्या मतलब हुआ? विद इन सेम फ्लावर। वैसे ये अच्छी बात है नहीं नेचर में, नेचर को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। जैसे हमारे धर्मों में या हमारे कल्चर्स में ये नहीं सही माना जाता ना कि भाई बहन की शादी हो जाए, तो वैसे तो ये बहुत ही गलत बात मानी जाती है। ऐसे होता है कि यार भाई बहन की शादी तुम सोच भी कैसे सकते हो ऐसे, लेकिन इसका बायोलॉजिकल रीजन है। जब closely related genetic genetic makeup भाई बहन का तो क्लोजली रिलेटेड ही होगा, तो जो क्लोजली रिलेटेड इंडिविजुअल्स होते हैं ना जेनेटिकली, जब अगर उनके बच्चे पैदा होते हैं तो उनमें बहुत सारी डिजीजेज हो सकती हैं, ठीक है, पहला पॉइंट। दूसरा, अगर ये चलता रहेगा, इसको बोलते हैं इनब्रीडिंग। इनब्रीडिंग होता है जब आप क्लोजली रिलेटेड इंडिविजुअल से मेटिंग करो। अगर मान लो जैसे बच्चे पैदा हुए, दो बच्चे पैदा हुए, भाई बहन पैदा हुए, उनकी भी शादी कर दो, फिर उनके बच्चे पैदा हुए, फिर उनकी भी शादी कर दो, तो ये अगर कॉन्टिन्यूस इनब्रीडिंग चलता रहेगा तो भैया एक चीज हो जाती है जिसको हम बोलते हैं inbreeding depression. Inbreeding depression दिमाग में नहीं होता कि दिमाग में डिप्रेशन हो गया, इनब्रीडिंग डिप्रेशन फर्टिलिटी में होता है कि जो ऑफस्प्रिंग्स हैं आगे उनकी फर्टिलिटी बिल्कुल जीरो हो जाती है, वो बच्चे ही पैदा नहीं कर पाते आगे। तो इनब्रीडिंग नेचर को पसंद नहीं है। तो ऑटोगमी होती है नेचर में, लेकिन नेचर बहुत कोशिश करती है कि ऑटोगमी ना हो, ठीक है। ऑटोगमी ना हो इसके लिए नेचर बहुत कोशिश करेगी। उन कोशिशों का नाम हम देते हैं आउटब्रीडिंग डिवाइसेस। नेचर की कोशिशें ऑटोगमी को रोकने के लिए उसे हम कहते हैं आउटब्रीडिंग डिवाइसेस, जो कि मैं तुम्हें आगे पढ़ाऊंगी। गिटोनोगेमी क्या होता है? गिटोनोगेमी होता है यदि एक पौधे पे, यदि एक पौधे पे दो फूल हैं और दो या दो से ज्यादा फूल हैं, और मान लो यहाँ पे ये है और यहाँ पे मान लो ये ऐसे स्टेमन है, इसका पोलन ग्रेन यदि उसी पौधे के पिस्टल पे आ गया तो इसको गिटोनोगेमी कहते हैं। Within same plant but not within same flower, within, within same plant, same plant but not within same flower, same flower. ठीक है, अब देखो यहाँ पे क्या है, जब अगर किसी दो फूलों में फर्टिलाइजेशन हो रही है ना, पॉलिनेशन हो रही है दो फूलों के अंदर, तो उसको हम बोलते हैं क्रॉस पॉलिनेशन। क्रॉस पॉलिनेशन। अब ये क्या है, ये भी कोई बहुत ज्यादा अच्छी बात नहीं है। देखो ये देखने में क्रॉस पॉलिनेशन है, दो फूलों में पॉलिनेशन हो रही है, ठीक है, लेकिन फंक्शनली तो ये ऑटोगेमी ही है। वैसे तो ये क्रॉस पॉलिनेशन है, लेकिन इस फूल का और इस फूल का जेनेटिक मेकअप भी तो सेम ही है, क्योंकि इनका पेरेंट तो एक ही है, जो इसका जेनेटिक मेकअप है वही इसका जेनेटिक मेकअप है। तो तुम कैसे अलग हुए? जस्ट तुम दो फूल अलग हो गए हो, जेनेटिकली तो तुम सेम ही हो। जैसे कि मैं बोल दूं मेरे स्किन के एक सेल निकाल लो चीक से, और मान लो एक, एक मेरे कोई और से कोई सेल निकाल लो, मान लो कोई मसल का सेल निकाल लो, कोई भी सेल निकाल लो, तो मेरे सेल्स का सबका जेनेटिक मेकअप तो सेम ही है ना, क्योंकि बॉडी तो सेम है ना। सो इट इज वैसे cross pollination but genetically, genetically it is similar to autogamy, to autogamy. ठीक है, यदि दो फूलों में पॉलिनेशन होनी हो तो जनरली हमें एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन की जरूरत पड़ी, पड़ती है। जैसे कि मान लो कोई हनी भी यहाँ पे आई, ठीक है, नेक्टर चूसने, फिर उसकी बॉडी पे पोलन ग्रेन लग गया, फिर वो इस फूल पे आई, ठीक है, फिर यहाँ पे ये जो इसका पोलन ग्रेन है यहाँ पे झड़ गया। जनरली आपको एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन की जरूरत पड़ती है। देन जेनोगेमी सबसे बढ़िया बात है, सबसे अच्छी बात है, यही होना चाहिए। नेचर भी कहती है यही होना चाहिए, लेकिन ऐसे तो सरकार भी बहुत कुछ कहती है हमारी कंट्री की, ये होना चाहिए वो होना चाहिए, सब कुछ तो नहीं हो पाता, ठीक है। तो नेचर चाहती है जेनोगेमी ही हो। जेनोगेमी क्या होता है? जेनो होता है स्ट्रेंजर, डिफरेंट। तो दो अलग-अलग पौधों में सेम स्पीशी के ऑफ कोर्स वो पौधे होने चाहिए, और ये मान लो दो अलग-अलग फूल हैं।
ठीक है, तो भैया एक फूल के स्टेमन का पोलन ग्रेन झड़ के एजेंट ऑफ पॉलिनेशन की हेल्प से दूसरे पेड़ के फूल के पास पहुँच जाएगा, ये जेनोगेमी है। ये भी क्रॉस पॉलिनेशन है, आप देख रहे हैं, this is also cross pollination. Cross pollination का मतलब होता है दो फूलों में, सेल्फ पॉलिनेशन का मतलब होता है एक ही फूल के अंदर, क्रॉस पॉलिनेशन का मतलब होता है दो फूलों में। तो वैसे तो ये दोनों ही क्रॉस पॉलिनेशन हैं, लेकिन ये झूठ मूठ की क्रॉस पॉलिनेशन है, देखने में क्रॉस पॉलिनेशन है, पॉलिनेशन है, ठीक है, लेकिन अगर जेनेटिकली बात करें तो ये सिमिलर टू ऑटोगमी है। ये सबसे बढ़िया है, ये वैसे भी क्रॉस पॉलिनेशन है और ये जेनेटिकली भी बढ़िया है, क्योंकि दो अलग-अलग जेनेटिक मेकअप वाले प्लांट्स का जो, अ, वो है पोलन है और जो एग है, अब वो मैच हो सकता है। ठीक है, मैं यहाँ लाइन बना रही हूँ ताकि आपको आइडिया लग जाए कौन किसके लिए लिखा है मैंने। ये सेपरेट है, ये जेनोगेमी के लिए है, ये इतना गिटोनोगेमी के लिए है और ये आपका ऑटोगेमी के लिए है। तो आपको, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं इसका। ठीक है, अब हम इनको डिटेल में बात करेंगे एक एक करके। आइए ऑटोगेमी की बात करते हैं। ठीक है, ये आपको पता चल गया, मैं दोबारा से लिख लूं, विद इन सेम फ्लावर। अब एक ही फ्लावर में होने के लिए ऑब्वियसली उसमें मेल और फीमेल पार्ट्स दोनों चाहिए। देखो फ्लावर्स दो प्रकार के हो सकते हैं, flower can be a bisexual flower. So autogamy हमेशा हमेशा बाइसेक्सुअल फ्लावर में होगी, क्योंकि बेटा देखो बाइसेक्सुअल फ्लावर का मतलब आप समझ रहे हो, मेल और फीमेल पार्ट्स उसमें होंगे। अगर मेल और फीमेल पार्ट्स नहीं होंगे तो ऑटोगेमी हो ही नहीं सकती। जब स्टेमन और पिस्टल दोनों प्रेजेंट होगा तभी पोलन ग्रेन यहाँ से आ सकता है, ऑटोगेमी हो सकती है। ऑटोगेमी कभी भी एक यूनिसेक्सुअल फ्लावर में नहीं हो सकती। मान लो एक यूनिसेक्सुअल फ्लावर है, ठीक है, और उसमें मान लो सिर्फ ये फीमेल फ्लावर है, suppose it's a female flower, मतलब इसमें सिर्फ फीमेल पार्ट है, मेल पार्ट है ही नहीं। ऐसे फ्लावर्स को हम क्या बोलते हैं? So it is a unisexual flower. और जो यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स दो प्रकार के हो सकते हैं, तो मेल या तो फीमेल, क्योंकि ये फीमेल फ्लावर है, मैं सिर्फ फीमेल पार्ट दिखा रही हूँ, तो इसको बोलते हैं पिस्टिलेट फ्लावर।
पिस्टिलेट फ्लावर, ठीक है। तो यूनिसेक्सुअल फ्लावर में कभी नहीं हो पाएगी ऑटोगेमी, क्योंकि आपके पास दोनों सेक्स ऑर्गन्स हैं ही नहीं। So never found, never observed in unisexual flower. सिर्फ और सिर्फ बाइसेक्सुअल फ्लावर्स में ही आपको ये नजर आएगी। आप लोगों को ये बात क्लियर है। नाउ ऑटोगमी के कुछ फायदे नुकसान हैं, आओ हम देखते हैं। Autogamy pros and cons. Pros ये है कि आपको किसी पॉलिनेटिंग एजेंट की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है, मतलब ऑलमोस्ट श्योर शॉट है कि एक फ्लावर में से तो गिर ही जाएगा, ठीक है। मान लो कोई हनी बी ने नहीं भी विजिट किया या कोई और, मतलब कोई और पॉलिनेटिंग एजेंट नहीं भी आया, तो भी आपको अश्योर्ड हो जाएगा कि भैया ऑटोगमी हो गई है, चलो सीड तो बन जाएंगे कम से कम। So a pollinating agent, nating agent is not required. तो मतलब आप किसी के मोहताज नहीं हो बेसिकली। अगर पॉलिनेटिंग एजेंट आए अच्छी बात है, अगर नहीं आए तो ऑटोगमी हो जाएगी, कोई दिक्कत ही नहीं है। इसका नेगेटिव पॉइंट मैं आप लोगों को बता चुकी हूं, may lead to inbreeding depression, may lead to inbreeding depression if continued for some generations. So एक आपको इसका फायदा ये मिल जाता है कि यार चलो, अ, हनी बी नहीं भी आई, कोई पॉलिनेटर नहीं भी आया, एटलीस्ट पॉलिनेशन तो हो जाएगी, ठीक है। जिन पौधों में ऑटोगमी नहीं हो रही है उनको तो दिक्कत है ना, उनको तो ये भैया कब कोई बाहर से पोलन लेके आएगा तभी मेरी पॉलिनेशन हो सकती है, तभी फर्टिलाइजेशन हो सकती है, तभी फ्रूट बन सकता है, तभी सीड बन सकता है। इनको ये दिक्कत नहीं है ऑटोगेमी वालों को, ये कहते चाहे कोई ना आए हमारे पास, हम तो you know, self sufficient है, हमारे पास पॉलिनेटर नहीं आएगा कोई बात नहीं, हम अपना खुद ही छिड़क के पोलन, अपना खुद ही फर्टिलाइजेशन करके बच्चे पैदा कर लेंगे। तो एक ये होता है कि इनका एश्योर्ड सीड सेट बन जाता है कि भैया सीड सेट चलो है ही, बनना ही है, सीड्स आ ही जाएंगे, चाहे पॉलिनेशन ना भी हो, पॉलिनेटर, पॉलिनेटिंग एजेंट ना भी हो, ठीक है। नुकसान इनका ये कि अगर आप चलते रहोगे, ऑटोगमी करते रहोगे तो ये कोई अच्छी बात नहीं है, नेचर को ये बिल्कुल पसंद नहीं है कि भाई बहन की शादी हो, और अल्टीमेटली आपको इनब्रीडिंग डिप्रेशन का सामना करना पड़ सकता है, आपकी फर्टिलिटी डिक्रीज हो जाएगी, आपका वंश ही खत्म हो जाएगा।
ऑटोगमी के प्रोज एंड कॉन्स आप समझ गए, ठीक है। अब कुछ पौधे बहुत चालाक होते हैं, कुछ पौधे बहुत चालाक होते हैं। उन चालाक पौधों में आपको तीन पौधों का नाम करना है। पौधों का नाम है काओ, सी ओ वी। काओ की स्पेलिंग थोड़ी चेंज हो जाएगी। ये काओ है बहुत चालाक, ये काओ है बहुत चालाक, ठीक है। काओ की स्पेलिंग थोड़ी मैंने चेंज कर दी है क्योंकि हमें तीन पौधे याद करने हैं। Commelina, Commelina, Oxalis and Viola, common pansy. ये बहुत ही चालाक फ्लावर्स हैं। ये क्या करते हैं, ये दो प्रकार के फूल पैदा करते हैं। जैसे मान लो ये एक, मैं इनमें से किसी एक को पौधा बना देती हूँ यहाँ पे। बहुत ज्यादा चालाक हैं ये। ये क्या करेंगे, इधर देखेंगे आप, ये दो प्रकार के फूल पैदा करेंगे। बाइसेक्सुअल फ्लावर्स होते हैं इनके पास। एक प्रकार के फूल होंगे जो प्रॉपर ऐसे ब्लूम करेंगे, खिलेंगे, ठीक है, खुल जाएँगे प्रॉपर ऐसे, ठीक है। इसमें क्योंकि ये बाइसेक्सुअल है तो मुझे वो चीज बनानी चाहिए। इसमें पिस्टल भी है और इसमें स्टेमन भी है, इसमें पिस्टल भी है और इसमें स्टेमन भी है, ठीक है। और ऐसे जो ये खुल जाते हैं फ्लावर्स, इनको बोलते हैं चास्मोगैमस फ्लावर्स। चास्मोगैमस फ्लावर्स, ठीक है। अब एक और प्रकार के फ्लावर्स पैदा करते हैं जो कि नीचे की साइड उगते हैं। ये बड़े अजीब फ्लावर्स हैं, इनकी कली ही नहीं खुलती है, ये हमेशा कली में ही बंद रहते हैं। ये ऐसे कली के रूप में ही बंद रहते हैं, ये कभी खुलते ही नहीं हैं। इनको हम कहते हैं cleistogamous flowers, C L E I S T O, cleistogamous flowers, never open, bud के रूप में ही ये बंद रहते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर भी रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स तो है ही हैं, तो मैं जो वो तो दिखाने ही पड़ेंगे। मान लो ये पिस्टिल है और ये स्टेमन है, मान लो ये पिस्टिल है, ये स्टेमन है, ठीक है? अब फ्लावर, ये पौधा क्या चालाकी कर रहा है? मैं क्यों कह रही हूँ कि ये काओ बहुत चालाक है, ध्यान से सुनो। इस काओ को पता है कि भैया सेल्फ फर्टिलाइजेशन ऑटोगेमी अच्छी बात नहीं है, इस काओ को पता है, मतलब इन तीन पौधों को पता है। तो ये कहती है कि चलो अगर अच्छी बात नहीं है और इसे पता है कि सीड्स भी अच्छी क्वालिटी के नहीं बनेंगे, सेम भाई बहनों से ही अगर रिप्रोडक्शन हो गई तो, तो ये चाहती है कि मेरी हो क्रॉस फर्टिलाइजेशन, कोई दूसरे फूल से, कोई दूसरे पौधे से मेरी जेनोगेमी हो तो और भी अच्छी बात है। बेसिकली ये चाह रही है कि जेनोगेमी हो जाए इसकी। जेनोगेमी क्या है? किसी और पौधे से पोलन ग्रेन आ जाए। तो ये अपने ये वाले फूल खोल देती है। अब खोलने का फायदा क्या है? When you open a flower you expose its anthers and stigma या पिस्टल। आप अपने एंथर और पिस्टल को एक्सपोज करते हो। एक्सपोज करते हो मतलब अब यहाँ पे एक चांस है, देखो ऑटोगेमी का चांस तो है ही है क्योंकि बाइसेक्सुअल फ्लावर है, लेकिन जेनोगेमी का भी चांस है। जब आपने इसको ओपन कर दिया, आपने वर्ल्ड को इनवाइट कर दिया बेसिकली कि भैया चलो ऑटोगेमी का तो चांस है, ऑटोगेमी हो सकती है इसमें, क्यों नहीं हो सकती, बाइसेक्सुअल फ्लावर है, लेकिन कहीं और से आके जेनोगेमी भी तो हो सकती है। हो सकता है इससे पहले ये अपना पोलन इसके ऊपर डाले, हो सकता है बाहर से कोई पोलन उड़ के या किसी पॉलिनेटर के थ्रू, मान लो जैसे हनी बी के थ्रू हो सकता है, ठीक है, मान लो किसी ऐसे हनी बी के थ्रू आपको क्या कहते हैं पॉलिनेशन हो जाए, ठीक है। तो ये एक चांस लेते हैं ओपन करके। तो तो मैम कहोगे मैम इसमें क्या बड़ी बात है, वो तो सभी फ्लावर्स चांस लेते हैं, सभी फ्लावर्स खुलते हैं और वो कहते हैं कि ठीक है भैया कर लो, जेनोगेमी हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो ऑटोगेमी तो हो सकती है, ठीक है। बेटा चांस वो ये लेते हैं, ये ये फ्लावर्स इतने चालाक क्यों हैं, ये प्लांट्स इतने चालाक क्यों हैं, ये कुछ फ्लावर्स को बंद रखते हैं। इसमें देखो कोई क्रॉस पॉलिनेशन नहीं हो सकती, कोई जेनोगेमी नहीं हो सकती, कुछ नहीं हो सकती, क्योंकि बंद है, बाहर से पोलन आ ही नहीं सकता। लेकिन बंद होने की वजह से इसका ये जो स्टेमन है, इसका ये जो स्टेमन है और ये जो स्टाइल है, ये बहुत पास पास होता है, ठीक है। ये जो स्टेमन है और ये जो स्टाइल नहीं बोलना चाहिए था मुझे, ये जो स्टिग्मा है ये पास पास होता है। तो भाई इसमें तो पक्का ऑटोगमी होती ही होती है, यहाँ से पोलन ग्रेन झड़ के इसी के ऊपर गिर जाता है ऐसे करके, तो यहाँ पे कंप्लीट ऑटोगेमी होती है। क्लिस्टोगैमस फ्लावर्स में कंप्लीट ऑटोगेमी होती है, ठीक है। अब इसमें क्या रिस्क है, तुम ये पूछे थे ना क्या रिस्क है, भैया जेनोगेमी हो तो हो, अच्छी बात है, ठीक है। ऑटोगेमी के भी तो चांसेस थोड़े कम हो गए क्योंकि खुल गया ना, तो थोड़ा स्टेमन दूर चले गए पिस्टल से, तो थोड़ा डिस्टेंस आ गया। तो ऑटोगेमी हो ना हो, जेनोगेमी हो ना हो, क्या पता इनकी पॉलिनेशन ही ना हो, क्या पता ये बिना सीड और फ्रूट बनाए ही मर जाए।
तो प्लांट कहता है, देखो, यहाँ तो मैंने चांस ले लिया खोल के, क्या पता ऑटोगेमी भी ना हो, क्या पता जेनोगेमी ना हो, लेकिन मैं कुछ जगह ऐसी रखूँगा जहाँ मैं कोई चांस नहीं लूँगा। मैं कुछ फ्लावर्स बंद रखूँगा जिन्हें मैं क्लिस्टोगैमस फ्लावर्स कहूँगा। क्लिस्ट मतलब बंद करके, क्लिस्टो, जैसे आप फिस्ट बना लेते हो बंद करके, वैसे क्लिस्ट है, ठीक है? इसमें क्या है, मुझे पता है सीड्स अच्छे नहीं बनेंगे क्योंकि एक ही भाई बहन के बच्चे हैं। मुझे पता है I will not have good seeds but at least seed तो बनेंगे। एटलीस्ट तो सीड बनेंगे। अगर ऊपर वाले कुछ रिज़ल्ट नहीं दे पाए, ना जेनोगेमी प्रॉपरली कर पाए, हो सकता है ऑटोगेमी भी ना हो इनमें क्योंकि ये दूर चले गए स्टेमन और स्टिग्मा एक दूसरे से खुलने की वजह से फ्लावर के। एटलीस्ट मुझे यहाँ पे सीड सेट मिल ही जाएगा। एश्योर्ड सीड सेट है यहाँ पे। एश्योर्ड सीड सेट मुझे इनसे क्लेस्टोगैमस फ्लावर्स से मिल ही जाएगा। नीट 2023 में क्वेश्चन था इस पे। ठीक है? कि एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्या है, इस पे क्वेश्चन था। ठीक है? एडवांटेज क्या है क्लिस्टोगैमस फ्लावर्स का? कि एश्योर्ड सीड सेट है कि भैया भाड़ में गया, ना हो पॉलिनेटर, ना हो कुछ भी, ऑटोगेमी तो होनी होनी है क्योंकि इसमें पास पास होते हैं स्टेमन और स्टिग्मा, बंद होते हैं ना, पास पास चिपके होते हैं एक दूसरे से, तो यहाँ तो ऑटोगेमी होनी ही होनी है। एंथर बड के अंदर ही अपने पोलन ग्रेन शेड कर देता है और स्टिग्मा भी बड के अंदर ही मैच्योर हो जाता है और यहाँ पे जो है फर्टिलाइजेशन हो जाती है। तो एश्योर्ड सीड सेट है। नुकसान क्या है? ये तो एडवांटेज है, इसका डिसएडवांटेज क्या है? एडवांटेज क्या है? इनब्रीडिंग हो रही है। Inbreeding is not good. Disadvantage इसका इनब्रीडिंग है। एडवांटेज क्या है इसका? एश्योर्ड सीड सेट है। तो ये एक चांस भी ले रहे हैं कि चलो अच्छी बात है जेनोगेमी हो जाए तो हमारी वंश भी सुधर जाएगा, थोड़ा बढ़िया पोलन आ जाएगा दूर से, थोड़ा अलग जेनेटिक मेकअप वाला पोलन आ जाएगा, ठीक है। ऑटोगेमी तो यहाँ थोड़ी मुश्किल ही है, खुल गया फ्लावर है ना, चलो चांस भी ले लिया और यहाँ पे अपना फ्यूचर भी सिक्योर कर लिया कि कुछ नहीं तो ये तो बनेंगे ही बनेंगे, ठीक है। इस पे मैं तुम्हें क्वेश्चन दिखाती हूँ, अभी 2023 का क्वेश्चन दिखाती हूँ। काफी डिस्टेंस पे है क्वेश्चन, पर मैं तुम्हें दिखाती हूँ। ये नहीं, ये नहीं, ये लो। स्टेटमेंट वन टू क्वेश्चन था 2022 में था, अच्छा 2023 में, 2022 में क्वेश्चन था। Cleistogamous flowers are invariably autogamous. Invariably मतलब हमेशा ही। क्या क्लिस्टोगैमस फ्लावर्स हमेशा ही ऑटोगेमस होते हैं? ट्रू जी, क्यों नहीं होते? ये हो ही नहीं सकते, बंद है, ऑटोगेमी होनी और कुछ हो ही नहीं सकता। Cleistogamy is disadvantageous as there is no chance for cross pollination. सिर्फ डिसएडवांटेज की बात की है, पर क्या ये सही बात की है? सही बात।
Cleistogamy has its advantage also. अगर यहाँ पे एडवांटेज दिया होता वो भी ट्रू स्टेटमेंट होता कि क्लिस्टोगैमी हैज द एडवांटेज कि अश्योर्ड सीड सेट बनता है, तो भी सही होता। और ये भी सही है, cleistogamy is, is disadvantages because there is no chance for cross pollination, ये भी ट्रू है। दोनों है, एडवांटेज डिसएडवांटेज दोनों है। तो both statement 1 and 2 are correct. समझ गए आप? चलो आ जाओ, वापस आ जाओ। एग्जाम्पल याद करना है आपको, एग्जाम्पल याद करना है आपको ऐसे प्लांट्स का जिसमें चैस्मोगैमस और क्लिस्टोगैमस फ्लावर्स होते हैं, कॉमलिना, ऑक्सालिस और वायोला। वायोला का कॉमन पेंसी भी कहते हैं। इनको रट लेना है अच्छी तरीके से, इसका डायग्राम है एनसीईआरटी में, वो हम लोग देख लेंगे।